गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आज हम class 9th की SOCIAL SCIENCE की वर्कशीट नंबर 43 को कंप्लीट करेंगे। बेटा ये आपके हिस्ट्री के चैप्टर 3 से ली गई है और इस वर्कशीट का टॉपिक है नाज़ीवाद और हिटलर का उदय पार्ट 1। इस वर्कशीट में बेटा हम जर्मनी के बारे में, प्रथम विश्व युद्ध के बारे में, वाइमर गणराज्य के बारे में जानेंगे और वर्साई की संधि के बारे में भी जानेंगे। सो लेट्स स्टार्ट बच्चों। बेटा 20वीं सदी के शुरुआती सालों में जर्मनी जो था वो एक ताकतवर साम्राज्य था और उसने ऑस्ट्रियाई साम्राज्य के साथ मिलकर मित्र राष्ट्रों जिसमें कि इंग्लैंड, फ्रांस, रूस और बाद में इटली, रोमानिया भी शामिल थे, उनके खिलाफ पहला विश्व युद्ध लड़ा जो कि 1914 से 1918 तक चला था। सन 1917 में अमेरिका जो था वो भी मित्र राष्ट्रों के साथ शामिल हो गया युद्ध में। अब 1918 में जो केंद्रीय शक्तियाँ थीं, जर्मनी थी, ऑस्ट्रिया और तुर्की, इनको मित्र राष्ट्रों जिनके बारे में भी हमने पढ़ा, इंग्लैंड, फ्रांस, रूस, इटली, रोमानिया और अमेरिका, इसके हाथों पराजित होना पड़ा, हारना पड़ा। तो 1918 में जो जर्मनी, ऑस्ट्रिया, तुर्की था, ये केंद्रीय शक्तियाँ, इनको हम धुरी राष्ट्र भी बोलते हैं, इनकी पराजय हो गई, हार गई। अब इस हार के बाद जो जर्मन सम्राट था उसने क्या किया, अपने पद से त्याग दे दिया, इस्तीफा दे दिया, अपना पद छोड़ दिया। इसके बाद वाइमर जर्मनी में ही एक जगह का नाम है, उसमें संघीय आधार पर एक लोकतांत्रिक संविधान को पा-, पारित किया गया, पास किया गया, बनाया गया, जिसके अनुसार जो जर्मन संसद थी, राइखस्टैग बोलते हैं जर्मन संसद को, ये क्वेश्चन भी आता है बच्चों को पेपर में कई बार, उसमें महिलाओं के साथ-साथ जो वयस्क नागरिक थे उनको सार्वभौमिक मताधिकार के द्वारा अपने जनप्रतिनिधि चुनने का अधिकार दिया गया। अब महिलाएँ और सभी वयस्क नागरिक जो थे वो अपना जनप्रतिनिधि चुन सकते थे चुनाव के माध्यम से, और इस तरह से वाइमर गणराज्य का जन्म हुआ। अब पराजय के बाद क्या हुआ बच्चों, जब जर्मनी हार गया तो उस समय पे हारने के बाद जो मित्र राष्ट्र थे, जो जीत गए थे, उन्होंने वर्साई में एक तरफा संधि की, शांति संधि का इसको नाम दिया। और ये जो संधि थी ये बहुत कठोर और अपमानजनक इसकी शर्तें थी जो कि उसने जर्मनी पे थोप दी थी। अब जो मित्र राष्ट्र थे उन्होंने क्या किया, जर्मनी की सेना को भंग कर दिया। अब ऑलरेडी जब युद्ध हुआ था, इतना लंबा चला, तो उसमें जो जर्मनी के संसाधन थे वो बहुत ही बर्बाद हो गए थे। अब जर्मनी की जो सेना थी वो भी भंग कर दी गई, जिससे जर्मनी और ज़्यादा कमज़ोर हो गया। युद्ध की सारी तबाही के लिए सिर्फ जम-, जर्मनी को जो है जिम्मेदार ठहराया गया और उस पर 6 अरब पाउंड का जुर्माना लगा दिया गया।
जर्मनी के जो सारे जो खनिज संपन्न राइनलैंड इलाके पर जो था कब्जा कर लिया गया। अब राइनलैंड था वहाँ पे जो है खनिज थे जर्मनी के, जो आर्थिक दृष्टि से बहुत लाभदायक थे जर्मनी के लिए, बहुत पैसा वहाँ से मिल सकता था जर्मनी को, तो उस पर भी इन्होंने कब्जा कर लिया। और जो जर्मनी के जो भी उपनिवेश थे, मतलब जिस पे जर्मनी का अधिकार था, कब्जा किया होता, वो भी उससे ले लिए। और करीब करीब दस परसेंट आबादी जर्मनी की और तेरह प्रतिशत भूभाग भूमि, पिचहत्तर प्रतिशत लोह भंडार, जो लोह भंडार थे सेवेंटी फाइव परसेंट और ट्वेंटी सिक्स परसेंट छब्बीस प्रतिशत कोयला भंडार फ्रांस, पोलैंड, डेनमार्क और लिथुआनिया के हवाले करने पड़े जर्मनी को संधि के तहत। अब मुश्किल ये थी कि जो पुराने साम्राज्य द्वारा जो भी अपराध किए गए थे, हर्जाना किसको भरना पड़ रहा था। अब जो नया वाइमर गणराज्य बना था, नवजात वाइमर गणराज्य जो था, उससे ये सब वसूला जा रहा था। अब बहुत से जो जर्मनों थे उन्होंने ना केवल इस हार के लिए बल्कि वर्साय में हुए इस अपमान के लिए भी वाइमर गणराज्य को ही जिम्मेदार ठहराया। अब जो जर्मन लोग थे वो क्या कह रहे थे, वो क्या सोच रहे थे कि जो वाइमर गणराज्य बना है वो ही इन सब चीज़ों का जिम्मेदार है। अब सारे संसाधन जर्मनी से छीन लिए गए, इतनी सारी ये जो शर्तें थी उस पर थोप दी गई, उससे रोज़गार कम हो गया, बहुत सारे प्रभाव पड़े जर्मनी पे कि पैसा जो था वो भी अब क्या था, उस पर कर्ज़ हो गया था, जुर्माना लगा दिया गया था, उसको भी भरना पड़ रहा था। तो लोगों को लग रहा था कि पहले तो ठीक था, अब जो है ये सारी जो गलती है ये इसको लिए वाइमर गणराज्य को वो ज़िम्मेदार ठहरा रहे थे। अब बच्चों यहाँ पर एक मैप दिखाया गया है। इस मैप में ये जो आउटलाइन है बेटा ये वाली, इसके द्वारा इस तरह से यहाँ हमें दिखाई दे रही है, ये पहला 1914 वाला जर्मनी दिखाया गया है कि कितना एरिया था। अब उसके बाद जो ऑरेंज पोर्शन है वो है जो जर्मनी से ज़मीन ले ली गई थी, जैसे ये वाला हिस्सा है, यहाँ पर, यहाँ पर, ये सारे जो है वो वाला हिस्सा है जो जर्मनी से ज़मीन ले ली गई थी। उसके बाद जो ये पर्पल प्लेन एरिया है वो है लीग ऑफ नेशन के नियंत्रण वाली ज़मीन, जो लीग ऑफ नेशन के नियंत्रण में थी। उसके बाद विसैन्यीकृत क्षेत्र जहाँ से जर्मनी को अपनी सेना हटानी पड़ी थी, ये वाला लाइनिंग वाला जो क्षेत्र है वो वाला क्षेत्र है ये। I hope बच्चों आपको ये वर्कशीट क्लियर होगी यहाँ तक। अब हम इसके question answer को डिस्कस कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है बच्चों हमारा, प्रथम विश्व युद्ध में मित्र राष्ट्रों और केंद्रीय शक्तियों में कौन-कौन से देश शामिल थे?
इसका आंसर है हमारा मित्र राष्ट्रों में इंग्लैंड, फ्रांस, रूस और अमेरिका शामिल थे। केंद्रीय शक्तियों में जर्मनी, ऑस्ट्रिया और तुर्की शामिल थे। सेकंड क्वेश्चन है बच्चों, वाइमर गणराज्य किस प्रकार से लोकतांत्रिक था? इसका आंसर है वाइमर गणराज्य लोकतांत्रिक था क्योंकि प्रथम विश्व युद्ध के बाद इसका चुनाव आम जनता के द्वारा किया गया था। थर्ड क्वेश्चन है, वर्साई की संधि की कठोर शर्तें क्या थी, इन्हें अपमानजनक क्यों कहा गया है? तो थर्ड क्वेश्चन का आंसर है बच्चों, वर्साई की संधि की कठोर शर्तें निम्नलिखित थी। पहला, जर्मनी की सेना भंग कर दी गई। दूसरा, युद्ध के लिए जर्मनी को दोषी ठहराया गया। थर्ड, जर्मनी पर छः अरब पाउंड का जुर्माना लगाया गया। फोर्थ, जर्मनी के राइनलैंड पर कब्जा कर लिया गया जो खनिज संपदा से धनी था। फिफ्थ, जर्मनी को अपने सारे उपनिवेश, 13% भूभाग, 75% लोह भंडार, 26% कोयला भंडार फ्रांस, पोलैंड, डेनमार्क और लिथुआनिया के हवाले करने पड़े। यह संधि अपमानजनक थी क्योंकि इस संधि के तहत जर्मनी को युद्ध के लिए अपराधी माना गया और एक तरफा संधि जो थी वो जर्मनी पर थोप दी गई। फोर्थ क्वेश्चन है बच्चों, आपके अनुसार युद्ध की सारी तबाही के लिए क्या जर्मनी को ही जिम्मेदार ठहराना सही था? अपने उत्तर का कारण भी लिखिए। इसका आंसर है, हमारे अनुसार युद्ध की सारी तबाही के लिए जर्मनी को ही जिम्मेदार ठहराना गलत था क्योंकि युद्ध हमेशा दो पक्षों के द्वारा लड़ा जाता है। इसके लिए मित्र राष्ट्र भी जिम्मेदार थे, इसके लिए सभी देश और उनकी नीतियाँ जिम्मेदार थीं। फिफ्थ क्वेश्चन है, यदि आप उस समय एक जर्मन नागरिक होते तो वर्साई के संधि के प्रति आपके मन में क्या भाव होते? इसका आंसर है बच्चों, यदि मैं उस समय एक जर्मन नागरिक होती तो वर्साई की संधि मेरे लिए भी एक अपमानजनक संधि होती क्योंकि वर्साई की संधि बहुत अपमानजनक संधि थी जिसमें जर्मनी को बहुत कमज़ोर बना दिया। सिक्स क्वेश्चन है, उपरोक्त मानचित्र का अध्ययन कीजिए और वर्साई की संधि के बाद जर्मनी द्वारा खोए गए दो क्षेत्रों के नाम लिखिए। इसका आंसर है बच्चों, वर्साई की संधि के बाद जर्मनी द्वारा खोए गए दो क्षेत्रों के नाम हैं अल्सेस और सेकंड लॉरेन। I hope बच्चों आपको ये वर्कशीट समझ में आ गई होगी और वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके। बाय बाय बच्चों, हैव अ गुड डे प्यारे बच्चों।